सब्सक्राइब कीजिए चैनल जायकेदार खाने को और न्यू रेसिपी की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकोन को जरूर दबाएए अज मैं आपको मुंग फली और गुड की बर्फी की रेसिपी बना के दिखाऊंगे मुंग फली के के मात्राइं पाखनें, यह जुड फली को में बर्फसक्राइब मुंग फली के बर्फ चेया प्रकाइब करते हैं 150 घर्सब्सक्राइब करें, जया मैं हमाIntासे कैейств सब्सक्राइब करें देखना थोसे काट बूइसित पोड़िकाश। 1 टेबल इस्पून घिय और 2 टेबल इस्पून मेरे पास पंगे इन aisट प्रेका जिए और लेखें कर लेती। गेसन संपोर पैन रख ड़ीके सिंद्ट do इनको में मेडियम रखा है जो रोष्ट होना शुरू हो गाए है अभी इनको थोड़ा सा और रोस्ट करूंगे मैं मुंफली के दाना हुए से खुजबु आना शुरू हो गई है रोष्ट हो चुके हैं जे में गेस के ट्रेम को ओफ कर देती हूं अब इनको थंडा होने देंगे और हल्का थंडा होने पे विसका हम पुर पुंठ लेंगे मुशा ही की दाने हलके थंडा हो चुके रेंटे से pieces il अको देना कर देंगी तो थंडा बना 1500 की continue इसलिए मीडियम थिल्डे पे इसका छिल्का निकाल लेंगे इस तरह से हातों से मसालते हुए हम छिल्का को मैंने अलग कर दिया है फटक कर अब इन दानों को मैं मिक्सर के जार में डालूंगी और इसका दरदरा पाउडर बनाऊगी ज्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना ह अब पाउडर को दरदा रखना है तो चलिए अमें इसका पाउडर बना लेती हूं देखिए इस तरह से मैंने इसका दरदरा पाउडर बना लिया है ज़िए हम करके उसके पेन करब होनी के लिए रख दिया है इसकी फ्लेम को मीडियम कर लेंगे घी डाल देते हैं घी अध्रक का पेस्ट डाल देती हूं अध्रक का पेस्ट को हम आधा मिनिट गी के साथ फ्राई कर लेंगे अध्रक फ्राई हो चुका है इसमें हम गो टाल देते हूं पाने डाल देते हैं अब गोड़ को अच्छे से मेल्ट हो चुका है इसमें हम मेजे मुंख फली का पाउडर डाल देती हूं इनको अच्छे से मिक्स कल लेंगे और इसको जब तक हम पकाएंगे जब तक कि यह गारा न हो जाए इतना गाड़ा करेंगे जिससे जे अच्छे से जम जाए देखिए इसकी कसेंटेंसी एकदम जमने लाइफ हो गई है अब में गेस की फ्लम को ओफ कर देती हूं कि यहां मैंने बर्तल ले लिया है जिस बर्तल में हमें इसको जमाना है उसमें घी लगा लें इसके बाद हम इसको डाल देते हैं और इसको चारो तरफ फेला लें ज्यादा पतला ली करेंगे थोड़ा मोटा ही रखेंगे जिससे इसका सेव बर्फी जासा के इसके उपर अब मैंजे कटे हुए बगाम डालके इनको भी फेला लूंगी इनको एक कटोरी की साहिता से भी हम चिकना कर सकते हैं अब इसको दस मिंट के लिए ठंडा होने देंगे इसके बाद हम इसमें कट लगा लेंगे इसको मैंने हलका ठंडा कर लिया है अब इसमें हम कट करने सान लगा लेते हैं जिसलिए बाद में आसानी से निकल सकें इसमें मैंने कटकरेशाल लगा लिए हैं अब मैं इसको पूरी तरह ठंडा होने दूंगी इसको ठंडा होने में दो गिंटे लगेंगे जिससे पूरी तरह जम के सेट हो जाएगी इसके पीसेज निकाल लेंगे बर्फी पूरी तरह ठंडे हो चुकी है अब मैं गेस अन करके इसको हलका सा गरम कर लेते हूं जिससे इसके पीसेज असाने से निकल जाएंगे इसको हमें हलका सा गरम करना है बस इस बर्फी को मैंने गेस पे आट दस सेकेंड गरम किया है चलिए अब इसके पीसेज निकाल लेते हैं जाकू की साहता से इसके पीसो को अलग कर लेंगे जो हमने कट लगा थे उनी कट के उपर हमें डबल से चाकू चलाना है सारे पीसेज असानी से निकली आएंगे अब इनको मैं प्लेट में रखते हैं देखे फ्रेंस सारी बर्फियां मैंने प्लेट में निकाल लिए बहुत अच्छी बर्फिय बनके तयार हुए इस बर्फिय मैंने अध्रक का यूस किया है सार्दियों का मोसम है जैसे भी अध्रक हमारे सरी के लिए बहुत फायदा मान होता है तो आप भी इस मुंफली गोर्ड अध्रक वाली बर्फिय की रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिए अगर आपको मेरी जै रेसिपी पसंद आगे हो तो लाइक बटन जरू दवाईए और म मिलते हैं फिर एक बार जै के दार खाने में अब तक के लिए अल्ला हाफिज